दोस्तों, इस वीडियो में हम अपना Paytm account को डिलीट करना सीखेंगे, क्योंकि हमें Paytm में मुझे बहुत सारे सर्विसेज ऐसे हैं जो अच्छा नहीं लगा। अगर आप कहीं से पैसा मंगा रहे हैं और अपना Paytm number दे देते हैं और Paytm wallet में पैसा मंगा लेते हैं, अगर उदाहरण के लिए आप 10,000 रुपये मंगा लेते हैं तो उस 10,000 रुपये को अगर आप बैंक में ट्रांसफ़र करते हैं तो Paytm वाले करीब 1,000 रुपये उसमें से खा जाते हैं, 5% काट लेते हैं चार्जेज के नाम पे। जबकि अगर आप फ़ोनपे में पैसा मंगाते हैं तो आपके फ़ोनपे में जो भी बैंक अकाउंट लिंक है उसी बैंक में आपका पैसा चला जाता है, आपको ट्रांसफ़र करने की आवश्यकता भी नहीं पड़ती है। इसके अलावा भी कुछ सर्विसेज इसका Paytm का मुझे ठीक नहीं लगा, इस वजह से अपना Paytm account को डिलीट करने का पूरा प्रोसेस करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, ये बिना KYC वाला Paytm को डिलीट करने का प्रोसेस है। अगर आपके Paytm का KYC हो चुका है तो फिर उसे डिलीट करने का प्रोसेस अलग होता है, जिसका वीडियो ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में हम जिस Paytm में KYC नहीं हुआ है उसको डिलीट करने का प्रोसेस करेंगे। तो इसके लिए हम अपने Paytm app को ओपन करेंगे।
तो ये रहा Paytm app, इसको ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद यहाँ पे ऊपर आपका प्रोफाइल का आइकन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और फिर नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन है 24x7 help and support, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अभी यहाँ पे एक ऊपर बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे और नीचे यहाँ पे एक है व्यू ऑल सर्विस, इसके ऊपर क्लिक करना है और फिर ये पूरा सर्विस यहाँ पे दिखने लगेगा। अभी इसमें थोड़ा नीचे की तरफ आएंगे, नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन यहाँ पे दिखेगा प्रोफाइल सेटिंग। प्रोफाइल सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है और फिर ये बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। अब इसी ऑप्शन में नीचे की तरफ एक ऑप्शन है I want to close delete my account, इसके ऊपर क्लिक करना है और फिर ये इनका टर्म एंड सर्विस यहाँ पे दिखाई देगा। ये आपके अकाउंट डिलीट करने का ये जो इनका वो है, ये सब आप पढ़ सकते हैं। अब इसी में नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन है क्लोज अकाउंट, क्लोज अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे आप एक कारण बताएंगे कि आप अपना Paytm को डिलीट क्यों करना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं चुन लूँगा I don't use the Paytm account, I am not happy with Paytm service, इसको चुन लेंगे। आप कोई सा भी इसमें से चुन सकते हैं, I am not happy with Paytm service. और आप चाहें तो इसमें कुछ टाइप भी कर सकते हैं, आप जो भी चाहे लिख सकते हैं और चाहें तो नहीं भी लिख सकते हैं। आपने एक कारण चुन लिया वही बहुत है। फिर नीचे यहाँ पे क्लोज my account, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे लोडिंग हो रहा है, आपका अकाउंट क्लोज किया जा रहा है और यहाँ मैसेज लिख के आ गया your account has been successfully closed, यानी कि अब आपका Paytm account close हो चुका है। अब यहाँ गो टू होम के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये Paytm इस तरीके से ओपन हो जाएगा। जब आप इसको रिफ्रेश करेंगे या फिर बंद करके दोबारा से ओपन करेंगे तो फिर आपका आइकन वहाँ पे आपका अकाउंट इसमें नहीं दिखेगा। पेटीएम ओपन होगा लेकिन यहाँ आइकन के ऊपर क्लिक किया करेंगे। जब यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पे welcome to Paytm लेके आएगा और log in to continue create an account. आप फिर से अगर इस पर अकाउंट बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट के ऊपर क्लिक करके जानकारियाँ डाल के फिर से आप पेटीएम का अकाउंट बना सकते हैं। फिलहाल आपका पेटीएम का जो अकाउंट है वो डिलीट हो चुका है। तो ऐसे करके आप अपने paytm account को डिलीट कर सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो फिर इसे लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। मिलते हैं जल्दी ही नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।